तो welcome है दोस्त, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फिफ्थ सेमेस्टर, पांचवा सेमेस्टर का इंग्लिश पेपर बारह, core paper बारह, फिफ्थ सेमेस्टर, ठीक। और यह किस यूनिवर्सिटी के लिए है? तो यह भारत के सभी यूनिवर्सिटियों के लिए है, ऑल इंडियन यूनिवर्सिटी। बस सब्जेक्ट आपका यही होना चाहिए जो यहाँ पे दिया गया है। सब्जेक्ट क्या है? ब्रिटिश राइटिंग, ठीक ना, अर्ली ट्वेंथ सेंचुरी। तो ये आपका सब्जेक्ट होना चाहिए। बाद बाकी आप कोई भी यूनिवर्सिटी से हो, चाहे जे एन यू में पढ़ते हो, चाहे भू में पढ़ते हो, चाहे कोई भी, तो सभी के लिए काम देगा। तो आइए देखते हैं, इसमें कुल इक्कीस इक्कीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम में साठ परसेंट क्वेश्चन एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर मिलना ही मिलना है एकदम। तो आइए देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन है। और मुझे मालूम है मुझे मालूम है क्या हर भारत के हर ग्रेजुएट लड़के जब एग्ज़ाम सामने आता है तभी पढ़ने के लिए आते हैं, नहीं तो कोई विशेष रूप से नहीं पढ़ता है जब तक मैथ या फिजिक्स ऑनर्स ना हो। खास करके बी ए में तो एग्ज़ाम के जब सामने आता तभी स्टूडेंट पढ़ना शुरू करते हैं। तो देखिए वाकई भी कुछ काम भी होता होगा आप लोग को, यूँ ही समय को बर्बाद तो नहीं करते होंगे। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, give a brief account of social, political, economic and literary tendencies of the twentieth century, the age of interrogation. तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन, और इसके बारे में आपको अच्छा खासा यहाँ पे पढ़ने को मिल जाएगा, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आता है, describe the development of the stream of consciousness novel in the twentieth century. तो बीसवीं सेंचुरी के बारे में आपको नॉवेल में क्या क्या पढ़े हैं। देखिए, I am more comfortable on Hindi, ठीक ना, तो इसलिए इंग्लिश वाला तो ऑनर्स आप ही लोग करते हैं, मैं तो केवल आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ। थर्ड क्वेश्चन है आपका, what is the impact of the first world war on British and आपका लिटरेचर। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आपको मालूम होगा जो कि उन्नीस सौ उन्नीस सॉरी उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस तक चला था और काफ़ी लंबा गया था ये वर्ल्ड वार, चौदह से उन्नीस तक। इसमें रीजन क्या था? एक छोटा सा रीजन था, ठीक, बोत्सवाना की टी पार्टी थी ना। और फोर नंबर है आपका, write an essay on Eliot's use of objective, corrective and dissociation of sensibility. तो ये हो गया आपका फोर्थ क्वेश्चन। इसका हिंदी क्या है भाई मुझे नहीं मालूम यार, झूठ क्या बोलूँ, मुझे नहीं मालूम। मैं गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ के निकला हूँ तो उतना मेरा इंग्लिश में पकड़ नहीं है, ठीक ना। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, what were the factors responsible for the emergency of drama as a powerful literary force during the twentieth century. तो ये हो गया आपका फोर्थ क्वेश्चन। अब देख लेते हैं हम अपना पांचवा क्वेश्चन और इसके साथ ही छठा क्वेश्चन है। इसके साथ ही अगर आपको एक चीज़ बताऊंगा, पहले क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ। What do you know about the rise of the, ये क्या है, the problem play और the drama of ideas और the series of sorry the series drama in twenty century. तो ये है आपका छठा क्वेश्चन। यहाँ पे मैं बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी चाहिए तो आपको चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। सातवां क्वेश्चन है आपका, what were the main tendencies in modern English novel and write the name of major novelist with their important works. तो ये हो गया आपका सातवां क्वेश्चन। आइए देखते हैं हम अपना next question number eight, what are symbol use in the poem and what do they signify. तो ये हो गया आपका आठवां क्वेश्चन। देखिए अच्छा होगा कि आप सभी क्वेश्चनों को एक कॉपी में नोट करते जाएं और उसके बाद इसका आंसर आराम से पढ़ लीजिए। मैं इसका P D F का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक। और आराम से नोट बनाते जाइए छोटा छोटा, इजीली आप एग्जाम को अच्छे नंबरों से पास कर जाएंगे ना। क्वेश्चन नंबर नाइन है, देखिए, critically critically appreciate the poem the love song of the, ये क्या है जी आपका जे अल्फ्रेड फ्रुकफॉर्क ना। तो देखिए अप्रिसिएट करना है आपको, उसको कन्विंस करना है किस तरह से कर पाइएगा, ठीक। तो और क्रिटिकली, क्रिटिकली मतलब कि आलोचना करना है। नेक्स्ट है आपका question number ten, how T S Eliot has use objective correlative in the poem the love song of J Alfred Prufrock. ये हो गया टेन। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सबका क्रिटिकली एग्जामिनेशन ही करना है आपको। Critically appreciate appreciate the poem the love song of the J, इसी का है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, write a note on the signification sorry significations of the title of the novel The Heart of the Matter. तो ये हो गया आपका और इसके बारे में लिखना है। नेक्स्ट आता है आपका question number thirteen, comment on the title of The Heart of the matter matter by Graham Greene. Next है आपका fourteen number question, write is sorry write is content the essay traditions and individual talent. तो फोर्टीन नंबर, देखिए मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है <laughs> झूठ क्या बताऊं। आप लोग पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं इंग्लिश में। शेक्सपियर के बारे में भी अच्छा खासा एक पेपर आएगा आपका डी एस सी वन में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, give an outline of the tradition and the individual talent. ये हो गया question number fifteen. Question number sixteen देखते हैं, तो ये है आपका what are the objective use in Eliot's tradition and individual talents. उसके बाद आपका सेवेंटीन नंबर आता है, discuss the role of women in the play of Shaw. And question number eighteen देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन आता है आपका discuss Shaw as great achievement in Pygmalion. तो ये हो गया आपका। अब उन्नीस नंबर है, write the character sketch of Eliza. तो इलाजा के बारे में आपका रखना है, इलाजा ऑफ पाइगमिलियंस। तो इलाजा कैरेक्टर स्केच आपको एक पूछेगा ही पूछेगा प्रत्येक पेपर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, what is the main by the problem play, what are its merits and demerits. आपको अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दोनों बताना है, ठीक। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो कि अंतिम क्वेश्चन है, so called plot the deadliest of dead wood, does he attach much important to plots in his plays. तो ये हो गया आपका ट्वेंटी वन। टोटल यहाँ पे ट्वेंटी वन क्वेश्चन अट्ठाईस पेजों में। इसका पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। साथ ही अगर आपको किसी भी सेमेस्टर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना है तो आपको कुछ नहीं करना है, करना तो पड़ेगा भाई, प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा और प्लेलिस्ट में वहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाले सेक्शन पे क्लिक करना होगा। वहाँ पे बहुत सारे एग्जाम के एस एस सी हो गए, ठीक ना, उसके बाद रेलवे हो गया, बहुत सारी चीज़ों के आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही आपको ग्रेजुएशन का भी जितने भी सेमेस्टर होते हैं और जितने भी ऑनर्स पेपर होते हैं उन सभी का क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, तो आप अपना वाला वहाँ से देख सकते हैं, ठीक। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। और जैसा पढ़ाई हुआ चलिए कोई बात नहीं, बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम दीजिए, हौसला रखिए बुलंद भाई जो भी हो। And thank you for watching this video, bye bye, take care your health.